आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। शहर में धूपकाले जैसी स्थिति बनी हुई है, ऐसे में पशु पक्षियों को पानी पीने के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। इस बात को ध्यान में रखते हुए अमरस्वरूप फाउंडेशन पुलक जैन चेतना मंच की ओर से शहर के नागरिकों को सीमेंट से बनी टंकी का वितरण किया गया। इस मौके पर विधायक मोहन मते मौजूद थे।
एक और nagpur शहर में corona का ग्राफ बढ़ रहा है तो वहीं दूसरी ओर शहर में तेज धूप होने से लोगों का हाल बेहाल हो रहा है। धूपकाले में हर किसी को पानी की जरूरत होती है। मनुष्य प्राणी के साथ पशु पक्षियों को भी पानी की जरूरत होती है। बेजुबान पशु पक्षी पानी की खोज में सैकड़ों किलोमीटर तक पानी पीने के लिए दर दर भटकते रहते हैं, लेकिन उन्हें बिना पानी के प्यासा ही रहना पड़ता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए अमरस्वरूप फाउंडेशन पुलक जैन चेतना मंच की ओर से पशु पक्षियों के लिए अच्छा पानी मिले और वो अपनी तृष्णा तृप्त करे, इसलिए सीमेंट की बनी ये टंकियां शहर के लोगों को वितरित की गई। इस मौके पर मनीष मेहता, विधायक मोहन मते, मनोज जैन, नरेश मचाले के साथ बड़ी संख्या में पुलक मंच के पदाधिकारी और कार्यकर्ता मौजूद थे। इस सीमेंट से बनी पानी की टंकियों के बारे में मनीष मेहता और विधायक मोहन मते इन्होंने बीसीएन समक्ष जानकारी दी।
दर्शकों नमस्कार। इस समय में बीसीएन की टीम अमरस्वरूप फाउंडेशन पुलक मंच परिवार के उस कार्यक्रम में है जहां पे आज पानी की किसी ज़रूरत नहीं होती, पानी को हर किसी की ज़रूरत होती है और पीने के पानी के लिए मनुष्य प्राणी को तो बहुत पानी मिलता है, मगर जो पशु पक्षी होते हैं, छोटे छोटे पंछी होती हैं, उनको नहीं मिलता है। ऐसे समय में पुलक मंच परिवार की ओर से ये जो उपक्रम है काफ़ी सराहनीय है। आइए हम सीधा रुख करना चाहेंगे। इस समय हमारे साथ में मोहता जी है, उनसे जानना चाहेंगे। ये बताएं कि जिस प्रकार से पानी की टंकियों का जो वितरण किया जा रहा है, इस, इसका उद्देश्य क्या है?
जो पशु पंक्षी है उनके लिए पानी की उपलब्धता करके देना, एक सौ इक्यावन जगह पे ये टंकियों को लगा के इसको स्टोरेज करके इस गर्मी के काल में जितने भी पशु पक्षी जो विचरण करते हैं, जैन धर्म के सिद्धांत के अनुसार उनके लिए ये पानी की व्यवस्था करना, ये अमरस्वरूप फाउंडेशन पुलक जैन चेतना मंच का ये उद्देश्य है। पिछले वर्ष भी किया था और आने वाले वर्ष के अंदर में इसको और व्यापक रूप देना है। इस वर्ष इसकी शुरुआत हमारे लोकप्रिय आमदार श्री मोहन जी मते के हस्ते की जा रही है और उनके मार्गदर्शन में हम इसको और बड़ा करेंगे, ऐसी हमारी अपेक्षा है।
तो किस प्रकार से इस टंकियों का वितरण होने जा रहा है, इसके बारे में सटीक जानकारी मो-, मोहता जी इन्होंने दी। अब हम सीधा रुख करना चाहेंगे विधायक मोहन मते जी हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे। मते साहब, ये बताएं कि जिस प्रकार से ये पानी की टंकियां तो जरूर दी जा रही है, लेकिन मनपा की ओर से लोगों के नलों में पानी नहीं आता, इसके लिए क्या करोगे?
एक्चुअली ऐसा है कि शहर बढ़ते जा रहे हैं, शहर में लोग बाहर से ज़्यादा आ रहे हैं। यहाँ के स्थानीय लोग अपने जिस भाग में रहते हैं उस भाग से दूसरे तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, तो बस्तियाँ बढ़ रही है, बस्तियाँ बढ़ रही है। लेकिन माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी ने जो अमृत योजना लाई है, जहाँ जहाँ जिस गांव में जिस शहर में जहाँ पे पानी की व्यवस्था नहीं है, पानी देने का काम हम सभी को मालूम है कि जितना शहर के बाजू के जो प्रभाग है उसमें आज बड़े पैमाने में लाइन बिछाई जा बिछाई जा रही है और निश्चित ही आने वाले समय में जनता को भी पानी मिलेगा। मैं आज के इस पुलक मंच के माध्यम से आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार से जैन समाज के कुछ युवा एकत्र आके इकट्ठा आके 2005 साल में उन्होंने जिस प्रकार से शुरुआत की, समाज के आखिरी आदमी को हम क्या दे सकते, इस भावना से उन्होंने कार्यक्रम की शुरुआत की। आज हम देखते रहे प्राणियों के लिए उन्होंने टंकी ले है, पक्षियों के लिए उन्होंने ये मट्टी के ये, ये क्या बोलते पात्र है। और उसी प्रकार जो आदिवासी बेल्ट है, गढ़चिरौली जैसा दुर्गम भाग, गढ़चिरौली, सिरोंचा, चंद्रपुर जिले का कोई भाग, वहाँ पे कबाड़ से जुगाड़, यानी जो जो लोग अप अपने घर से जो वस्त्र है, जो जो उनके यहाँ उनके लिए कबाड़ है, और वो इकट्ठा करके समाज के उस बंधुओं को दे रहे हैं, तो निश्चित उनके चेहरे पे जो हंसी आ रही है, ये पुलक चेतना मंच ये अच्छा कार्यक्रम, स्तुत्य ऐसा उपक्रम ये कर रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि चेतना मंच के माध्यम से आने वाले दिनों में और ढेर सारे काम हो गए, और जिनके कारण जिसके कारण भगवान ने हमको तो दिया है, लेकिन हम उनको क्या दे सकते, ये जो भावना पुलक एकता मंच की है ये निश्चित ही सराहनीय है और इस मैं इनका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ।
तो आप थे मोहन मते विधायक, जिन्होंने बखूबी बेबा के साथ बात करते हुए ये बताया कि कितना बड़ा महत्व इस कामकाज का है और यकीनन दूसरों को पानी पिलाना या किसी भूखे को अन्न खिलाना, वस्त्र देना, ये सबसे बड़ा धर्म है। बाकी कोई धर्म बड़ा नहीं है, मानवता यही सबसे बड़ा धर्म है और यही कामकाज अ, अमर स्वरूप फाउंडेशन पुलक चेतना मंच की ओर से किया जा रहा है। इनके लिए यही कहते हैं कि फूलों की हर कली खुशबू दे आपको, सूरज की हर किरण रोशनी दे आपको, देने को तो हम कुछ नहीं दे सकते, भगवान महावीर जी ढेर सारा प्यार दे आपको, ढेर सारा प्यार दे आपको। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मिरे, BCN news nagpur।